हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो वीडियो देखकर आप समझ गए होंगे कि हम लोग क्या बनाने वाले हैं। जी हाँ बिल्कुल, आज हम लोग बनाने वाले हैं गोलगप्पे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग गोलगप्पे का बिल्कुल नए तरीके का पानी और इसका मसाला भी बनाना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग गोलगप्पे का मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पाँच medium size का बॉईल किया हुआ आलू ले लिया है। इसमें अभी हम लोग डालेंगे एक कटोरी बॉईल किया हुआ मटर। आप चाहें तो मटर की जगह में चना भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही हम लोग डालेंगे एक medium size का बारीक कटा हुआ प्याज और दो बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। आप यहाँ पे मिर्चों की क्वांटिटी को बढ़ा या फिर घटा भी सकते हैं। अच्छा, इसी के साथ हम लोग इसमें कुछ सूखे मसाले भी डालेंगे, जिसमें सबसे पहले मैंने ले लिया है स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच Chat masala और थोड़े से धनिए के पत्ते। मैंने यहाँ पे मसाले को थोड़ा सा सिंपल ही रखा है क्योंकि हमारा पानी बहुत ही ज़्यादा चटपटा होने वाला है। तो बस अभी हम लोग इन सभी इंग्रेडिएंट्स को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और हमारा आलू का मसाला बनकर तैयार हो गया। तो यहाँ पे हमारा आलू का मसाला बन चुका है। तो चलिए अभी हम लोग pani puri के लिए पानी बना लेते हैं। तो इस पानी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक ग्राइंडर जार ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप कटे हुए कच्चे आम। इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप पुदीने और आधा कप ही धनिए के पत्ते, एक इंच अदरक जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, तीन हरी मिर्च, एक चौथाई कप गुड़, थोड़ा सा काला नमक और एक बड़े चम्मच Chat masala. इसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच इमली का पल्प और पानी को बिल्कुल ठंडा ठंडा करने के लिए बर्फ़। तो बस यहाँ पे मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को मिला लिया है। तो चलिए अभी हम लोग इसे ग्राइंड कर लेते हैं। इसको ग्राइंड कर लेने के बाद अब ये बिल्कुल थिक पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। तो इस पेस्ट में अभी हम लोग डालेंगे बिल्कुल ठंडा ठंडा पानी। अच्छा, मैंने यहाँ पे दो कप पानी डाला है। आप एक बार दो कप पानी डाल के एक बार देख लीजिए टेस्ट करके। अगर आपको लगता है कि ये थोड़ा थिक है तो आप एक कप पानी इसमें और डाल सकते हैं। तो लास्ट में अभी हम लोग डाल रहे हैं इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर। इससे टेस्ट इसका और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसे भी हम लोग एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इस वक्त इसे थोड़ा टेस्ट भी कर लेंगे। और अगर नमक इसमें थोड़ा कम लगे तो आप इस वक्त ऐड भी कर सकते हैं। अच्छा, लास्ट में ना मैंने यहाँ पे थोड़ी सी नमकीन वाली Boondi भी डाला है, वो मार्केट वाला लुक देने के लिए। नहीं, ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है डालना, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा pani puri का पानी और उसका मसाला दोनों ही बनकर तैयार हो चुका है। और फ्रेंड्स, इसका जो पूरी होता है वो घर में बनाना थोड़ा सा ट्रिकी होता है। तो मैंने आज पूरी घर में नहीं बनाया है, मैंने मार्केट वाला यूज़ किया है। जो पैकेट में मिलता है ना छानने वाला पापड़ जैसा, बस वही पूरी मैंने आज यूज़ किया है। और अगर आप pani puri का पूरी भी घर में बनाना चाहते हैं तो इसका वीडियो भी मेरे चैनल पे अवेलेबल है और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching.